अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे कि IONIZATION ENERGY के डेटा से हम किसी भी एलिमेंट की पोजीशन इन PeriodicTable कैसे देख सकते हैं। मतलब कहने का ये है कि अगर हमें किसी भी एलिमेंट की IONIZATION ENERGY का पता है ना, तो हम PeriodicTable के अंदर उसकी पोजीशन बता सकते हैं। तो ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो चलें स्टार्ट करते हैं किस तरह से। तो सबसे पहले बात याद रखिएगा, टॉपिक का नाम है deduction of position of an element in the periodic table by using periodic, uh, using ionization energy. तो ये वाली चीज़ आप लोगों ने याद रख लेनी है, ठीक है। टॉपिक मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। तो सबसे पहले किस तरह हम कर सकते हैं, आपको उस IONIZATION ENERGY का जो डेटा है, सक्सेसिव IONIZATION ENERGY data है, पहले आपको यहाँ पे ये बता दूँ कि सक्सेसिव IONIZATION ENERGIES क्या होती हैं। सक्सेसिव IONIZATION ENERGY ये होती है कि जब आप किसी भी एलिमेंट से पहला इलेक्ट्रॉन रिमूव करते हैं तो पहला इलेक्ट्रॉन मूव करने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है that is called first ionization energy. अब पहला इलेक्ट्रॉन आपने निकाल लिया, अब एटम के ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब उस पॉजिटिव चार्ज्ड एटम के अंदर से, यानी कि आयन के अंदर से आपने एक और इलेक्ट्रॉन निकालना है, मतलब सेकंड इलेक्ट्रॉन निकालना है। तो सेकंड इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो एनर्जी चाहिए होगी that will be called second ionization energy. इस तरह थर्ड इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होगी उसको हम बोलते हैं थर्ड IONIZATION ENERGY. तो ये जो हमारे पास first, second and third ionization energies आती हैं, इनको हम बोलते हैं सक्सेसिव IONIZATION ENERGIES. अब ये जब हमारे पास डेटा आएगा तो हम इस डेटा को क्या करेंगे, हम इस डेटा को कंपेयर करते हैं किसके साथ, PeriodicTable के अंदर जो नॉन एलिमेंट्स हैं जिनकी IONIZATION ENERGY हमें पता है। तो ये वो मेन एक पैटर्न है कि जिस पैटर्न को फॉलो करते हुए हम किसी भी एलिमेंट की जो पोजीशन है इन PeriodicTable वो फाइंड कर सकते हैं बाय इट्स IONIZATION ENERGY. तो कुछ पॉइंट्स हैं जिनको माइंड में रखना ज़रूरी है, फिर हम एग्जाम्पल की तरफ जाएंगे कि कैसे कोई एक एग्जाम्पल करके देखेंगे। सबसे पहले अगर आप फोकस करें ट्रेंड इन IONIZATION ENERGY, हमें IONIZATION ENERGY का ट्रेंड PeriodicTable के अंदर पता होना चाहिए। हमें पता है कि IONIZATION ENERGY जो है वो अगर हम PeriodicTable में इन द ग्रुप मूव करें फ्रॉम टॉप टू बॉटम तो IONIZATION ENERGY डिक्रीज करती है। क्यों? क्योंकि ऊपर से नीचे की तरफ आते हुए एटम का साइज बढ़ता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन निकालना ईजी हो जाता है और IONIZATION ENERGY क्या होती है, टॉप टू बॉटम डिक्रीज करती है। पिछले लेक्चर्स में हमने डिस्कस किया हुआ। अगर हम इसी तरह लेफ्ट टू राइट बात करते हैं इन द पीरियड, जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो IONIZATION ENERGY इंक्रीज करती है। ये भी मैंने बताया था क्यों इंक्रीज करती है, कि जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो उससे ये होता है कि एटम का जो साइज़ है वो डिक्रीज करता है, जस्ट because क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा होता है लेफ्ट टू राइट जाते हुए, जिस वजह से लेफ्ट टू राइट जाते हुए IONIZATION ENERGY इंक्रीज करती है। अब कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे कि आपको पता है कि ग्रुप टू और ग्रुप थ्री के जो एलिमेंट्स हैं उनमें ये केस फॉलो नहीं होता। बेरिलियम की IONIZATION ENERGY बोरोन से ज़्यादा होती है, इसी तरह मैग्नीशियम की एल्यूमिनियम से ज़्यादा होती है। इवन होना तो ऐसा चाहिए ना कि राइट साइड वाले एलिमेंट्स की IONIZATION ENERGY लेफ्ट वाले साइड से ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन ये कुछ एक्सेप्शंस हैं जिनको हमें साथ साथ एक्सेप्ट करना है और इनकी डिटेल्स भी मैंने प्रीवियस लेक्चर में एक्सप्लेन की हुई है।
अच्छा, दूसरा पॉइंट जो हमने माइंड में रखना है वो ये है periodic table ऑर्गेनाइजेशन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। Periodic table के अंदर एलिमेंट्स को इस तरह से ऑर्गेनाइज किया गया है कि वो वाले एलिमेंट्स जिनकी ionization energy सिमिलर है, मतलब मिलती जुलती हैं, उनको क्या किया गया है, एक कॉलम के अंदर, एक ग्रुप के अंदर रख लिया गया है। मिसाल देता हूँ, अब सोडियम, पोटाशियम, रुबिडियम और सीजियम, इनकी एनर्जी देखें ऑलमोस्ट सिमिलर है, बहुत बड़े बड़े गैप्स नहीं है, तो इनको हमने एक ही ग्रुप के अंदर, एक ही कॉलम के अंदर रख लिया है। तो इस चीज़ को भी देख के अगर हमारे पास कोई ऐसा एलिमेंट है जिसकी ionization energy फॉर एग्जांपल 425 है, तो हमें एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि ये 504 और 410 के इन बिटवीन आ रही है, तो ये सोडियम और रुबिडियम के बीच में होगी, यानी कि ये पोटाशियम एलिमेंट होगा। तो इस तरह हमारे पास जो नॉन एलिमेंट्स की आयोनाइजेशन एनर्जीज हैं वो हमें पता होती हैं। हम उनके हिसाब से कि इस एलिमेंट की ionization energy इतनी है और ये इस एलिमेंट से कम है और इस एलिमेंट से ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये इन बिटवीन आ रहा है, तो इस तरह हम उसकी पोजीशन बता सकते हैं। और आपको पता है किसी भी ग्रुप के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनकी ionization energy सिमिलर होती हैं। क्यों? क्योंकि उनकी इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट सेम होती है। क्योंकि ग्रुप वन है तो सबके ग्रुप वन के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे के सारे एलिमेंट्स के वैलेंस शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है। अगर ग्रुप टू के एलिमेंट्स हैं तो सब के वैलेंस शेल में टू ही इलेक्ट्रॉन्स है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है, इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट जो है वो सेम होने की वजह से उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी सिमिलर होती हैं। अब थर्ड पॉइंट है, हम क्या करेंगे, हम उनकी अब हम करने लगे हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। हम क्या करेंगे कि पोजीशन जो है वो किसी भी एलिमेंट की फाइंड कर लेंगे, किस तरह से उसकी ionization energy को कंपेयर करेंगे periodic table में जो बाकी एलिमेंट्स हैं उनकी ionization energy से। एक एग्जांपल लेते हैं, सपोज करें आपके पास एक एलिमेंट है एक्स और उसकी ionization energy है 1251 किलो जूल पर मोल। अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कि जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो ionization energy बढ़ती है और लेफ्ट साइड पे ionization energy कम होती है, राइट साइड पे ज़्यादा होती है। तो हम ये वाली जो एनर्जी है ना 1251, हम इससे कम वेरी नियर जो लेस अमाउंट है वो देखेंगे। लाइक सल्फर जो है इसकी ionization energy है 1000 और आर्गोन की ionization energy है 1520। तो ये जो है 1250 इन दोनों के बीच में आ रहा है, तो हम कहेंगे कि सल्फर और आर्गोन के बीच में जो एक गैप आ रहा है ना एनर्जी का, ये वो वाली एनर्जी है, तो हम इसको यहाँ पे प्लेस कर देंगे in between sulphur and argon in the period. इसी तरह अगर हम ग्रुप की बात करें कि ग्रुप में कैसे प्लेस करेंगे, तो हम जानते हैं कि जब हम टॉप टू बॉटम मूव करते हैं तो ionization energy डिक्रीज करती है, ऊपर ionization energy ज़्यादा होती है, जैसे जैसे हम नीचे आते हैं ionization energy कम होना शुरू हो जाती है। तो सपोज करें आपके पास एक एलिमेंट वाई है जिसकी ionization energy है 738 किलो जूल पर मोल।
और हम क्या करेंगे, हम periodic table के अंदर किसी ग्रुप में घुस जाएंगे और उस ग्रुप के अंदर हम इसके नियर अबाउट, इससे मिनिमम भी जो वेरी नियर हो, इससे जो कम है बहुत करीब, और इसके जो ज़्यादा है बहुत करीब, हम वो देखेंगे। इससे कम जो थी वो कैल्शियम की थी, अ, 590, और इससे जो ज़्यादा थी वो बेरिलियम की थी, अ, 899। तो हमें पता चल गया अच्छा ये 738 जो है इसका मतलब ये इन बिटवीन है, तो ये बेरिलियम और कैल्शियम के बीच में एलिमेंट आएगा, तो वाई की पोजीशन ये होगी, मतलब ये मैग्नीशियम एलिमेंट है। तो इस तरह से बहुत ही ईजी टॉपिक है। हम IONIZATION ENERGY की हेल्प से बड़ी आसानी के साथ किसी भी एलिमेंट की ionization ENERGY जानते हुए periodic table के अंदर उसकी पोजीशन फाइंड कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम आगे मूव करते हैं, लेकिन ये वाली एक बात याद रखिएगा कि ये वाला जो हमारे पास मेथड है ये इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है, क्योंकि कुछ फ्लक्चुएशंस आती हैं, कुछ एक्सेप्शंस आती हैं, जिसकी वजह से हम ऑलवेज इसको ट्रू कंसिडर नहीं।